करने से आती है।
जमहूरियत को नवाज शरीफ की बादशाहत से खतरा है।
पार्लियामेंट में अपने बेटे के साथ इसलिए नहीं आ रहा कि मैंने आपसी की कुर्सी खींच लेनी है। मेरा मकसद है आपको भी समझाएं।
अल्ताफ हुसैन साहब से हमारा मुकम्मल कतई ताल्लुक है।
आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी pakistan का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, kamran khan के साथ।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं kamran khan. दुनिया में मुसलमानों पे मजालिम तो कई जगहों पे हो रहे हैं, मगर जो जुल्म इस वक्त म्यांमार यानी बर्मा में ग्यारह लाख मुसलमानों के साथ हो रहा है उसकी कोई नज़ीर नहीं है। म्यांमार में ग्यारह लाख बेकस और लाचार रोहिंग्या मुसलमानों के कत्ल आम पर मुसलमानों की नुमाइंदा तंजीम जिसका नाम है O I C, Organisation of Islamic Countries, उसने मुकम्मल खामोशी रखी हुई है। और आपने देखा है कि मुसलमान सरबराहान की जानिब से भी, मुतमव्विल मुसलमान सरबराहों की जानिब से भी एक चुप का रोज़ा है जो कि कायम है। लेकिन अब बर्मा में अमन के नोबल इनाम की हामिल आंग सान सूची की हुकूमत के ख़िलाफ़ मजालिम इतने बढ़ चुके हैं कि इस पर न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा ने ज़बान खोली है, बल्कि एक बहुत अहम पेशरफ्त में कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी रहनुमा पोप फ्रांसिस ने भी रोहिंग्या के मुसलमानों पर तोड़े जाने वाले जुल्म सितम पर उन्होंने कहा है कि वो खामोश नहीं रह सकते। पोप फ्रांसिस ने इस सिलसिले में एक बहुत अहम बयान जारी किया है।
Nostri fratelli e sorelle Rohingya.
आए मिलकर अपने रोहिंग्या बहनों और भाइयों के लिए खुसूसी दुआएं करें।
Cacciati Myanmar,
इन्हें म्यांमार से दरबदर कर दिया गया है। वो मारे मारे फिर रहे हैं क्योंकि इन्हें कोई कबूल करने को तैयार नहीं।
vanno da una parte all'altra perché non li vogliono, è gente buona, gente pacifica.
गो के वो ईसाई नहीं, लेकिन वो अच्छे लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं।
Non sono cristiani, sono buoni, sono fratelli e sorelle nostri.
वो हमारे भाई हैं और बहनें हैं। वो साला साल से अजियत का शिकार हैं। इन पर तशद्दुद किया गया, इन्हें कत्ल किया गया, सिर्फ इसलिए कि वो अपनी सकाफत और इस्लामी अकीदे के तहत जिंदगी गुजारना चाहते हैं।
Sono stati torturati, uccisi, semplicemente per portare avanti la loro, le loro tradizioni, la loro fede Musulmana.
Pope Francis का यह बयान हमारी आंखें खोल देने के लिए काफ़ी होना चाहिए, एक नहीं कई मुख्तलिफ पहलुओं से। म्यांमार के सूबे राखीनी में हुकूमत फ़ौज की सरपरस्ती में होने वाले मजालिम पर अक़वाम मुत्तहिदा के कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक ने एक रिपोर्ट दी है, जिसमें कहा गया है कि फ़ौजी कार्रवाइयों में एक हज़ार से ज़ायद रोहिंग्या मुसलमानों को अब तक कत्ल किया जा चुका है। म्यांमार की असल सूरत हाल का इल्म नहीं, हलाकतों की तादाद हज़ारों में भी हो सकती है। बच्चों के सामने उनके माँ बाप को वहशियाना तरीके से कत्ल किया जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा का ये इदारा कहता है कि सिक्योरिटी एहलकार घरों में घुसकर मुसलमान ख़वातीन की आबरोज़ी करते हैं। यही अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा ये भी कहता है कि रोहिंग्या मुसलमानों की नस्ल कुशी की जिम्मेदार सरकारी मशीनरी और फोर्सेज हैं। अमरीकी खबर रसां इदारे रॉयटर्स ने कल एक रिपोर्ट में कहा कि म्यांमार में फौजी फोर्सेज और सरकारी एहलकार मुनज़्ज़म साजिश के तहत मुसलमानों का कत्लेआम करते हैं, जबकि चाकू से गले काटना और घरों में महसूर करके जिंदा जला देना, जी हाँ, ये एक मामूल की बात है, ये कहना है रॉयटर्स न्यूज एजेंसी का। इंसानी हुकूक की दीगर तंजीमों का कहना है कि दीगर मुल्कों में नकल मकानी करने वाले रोहिंग्या मुसलमानों में अक्सरियत बूढ़ी ख़वातीन या बच्चों की है, क्योंकि म्यांमार के फौजी सोलह से पैंतालीस तक के मर्दों को जिंदा नहीं रहने देते। सोलह से पैंतालीस उम्र के मुसलमान मर्दों को कत्ल कर दिया गया है और जो बच गए हैं उनको कत्ल किया जा रहा है, जबकि नौजवान ख़वातीन को अगवा कर लिया जाता है। इस वक्त डेढ़ लाख से ज़ायद रोहिंग्या मुसलमान बांग्लादेश के पनाहगज़ीन कैंप्स में और भारत, नेपाल, थाईलैंड और मलेशिया समेत दीगर मुल्कों में चोरी छुपे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बहुत ही बुरा हाल है रोहिंग्या के इन मुसलमानों का। खबर से ब्रेक और उसके बाद जिक्र करते हैं pakistan के उन लोगों का जो कि सिंध के सूबे में रहते हैं, जहां पर तालीम की तबाही है, तबाहकुन सूरत हाल है और इस सूरत हाल में पूरी नस्ल का मुस्तकबिल दाव पे लगा हुआ है। देखना यह है कि कब pakistan पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्क आते हैं और फिर सिंध में क़याम करते हैं, डेरा लगाते हैं और यहाँ के मुख्तलिफ अहवाल के, आ, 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 के, के मामलात के अलावा देखते हैं कि तालीम के शोबे में यहाँ कितना बड़ा बहरान है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद।